महिलाओं की हर महीने होने वाली समस्या, जिसे कई जगह पर महावरी या फिर पीरियड्स कहा जाता है, कई बार कुछ महिलाओं को काफ़ी दर्दनाक पीरियड्स का सामना भी करना पड़ता है। आपने अक्सर महिलाओं को पीरियड्स के दौरान पेट और कमर में गंभीर दर्द या फिर ऐंठन का सामना करते देखा होगा। इसके अलावा भी महिलाओं को मूड स्विंग्स, चिड़चिड़ापन, शरीर में वाटर रिटेंशन, पेट संबंधी समस्याएँ और पैरों में ऐंठन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। हालाँकि पीरियड्स के दौरान होने वाली इन समस्याओं को आमतौर पर सामान्य माना जाता है, क्योंकि ज़्यादातर महिलाओं को ये समस्याएँ परेशान करती हैं। लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि कुछ महिलाओं को पीरियड्स के दौरान सिर्फ पेट और कमर में ही नहीं बल्कि बच्चेदानी में भी दर्द महसूस होता है। ऐसे में वो इस बात को लेकर काफ़ी परेशान रहती हैं कि आखिर उनकी बच्चेदानी में दर्द क्यों हो रहा है। कई बार वो इसको लेकर काफ़ी चिंता भी महसूस करने लगती हैं और तनाव लेना शुरू कर देती हैं। आपको बता दें कि अगर कोई महिला पीरियड्स के दौरान बच्चेदानी में दर्द महसूस करती है तो उसे ऐसे में तुरंत doctor के संपर्क में आना चाहिए। इसी को लेकर doctor से बातचीत के दौरान कई सारे कारण इसके पता चले हैं। आपको बता दें कि आमतौर पर पीरियड्स के दौरान होने वाली दर्द और ऐंठन ही आपकी बच्चेदानी में दर्द का कारण बनती है। असल में ऐसा तब होता है जब बच्चेदानी की दीवारों में सूजन हो जाती है। असल में जब पीरियड्स शुरू होते हैं तो महिलाओं का गर्भाशय परतों को थोड़ा बाहर निकालने में मदद करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करता है। इसके कारण ही आपको दर्द और ऐंठन महसूस होती है। आपके मासिक धर्म के दौरान आपका गर्भाशय अपनी परत को बाहर निकालने में मदद करने के लिए सिकुड़ता है। आपको बता दें, एक विशेष तरीके का हार्मोन दर्द और सूजन के लिए जिम्मेदार होता है और गर्भाशय की मांसपेशियों के कॉन्ट्रैक्शन को ट्रिगर करता है। इसी के साथ आपको बता दें कि जब इस हार्मोन का स्तर बढ़ जाता है तो इसके कारण गंभीर दर्द और ऐंठन महसूस होती है। इसके अलावा गर्भाशय की परत या फिर दीवारों में सूजन आ जाती है और ऐसी परिस्थितियां भी बच्चेदानी में दर्द का काम करती हैं। आपको बता दें, बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन के कारण भी बच्चेदानी में दर्द की समस्या देखने को मिल सकती है। ऐसी समस्या होने पर doctor की सलाह है कि पीरियड्स के दौरान अगर किसी महिलाओं को गंभीर दर्द या ऐंठन बार-बार महसूस होता है तो ऐसे में doctor के पास ज़रूर जाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार बच्चेदानी में दर्द होना किसी गंभीर स्थिति का लक्षण भी हो सकता है, इसलिए तुरंत doctor के पास जाएं और इस समस्या का जल्द से जल्द इलाज कराएं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, जल्द वापस आएंगे तमाम जानकारियों के साथ। बने रहिए inkhabar.